नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं Live Cities. देखिए, लाइव सिटी जो खबर बताता है वह सौ फीसदी सत्यता के दावे के साथ बताता है। आज सुबह सबसे पहले आपको हमने खबर बताई कि Siwan के पूर्व सांसद मोहम्मद Shahabuddin का निधन हो गया है, कोरोना ने उनकी जान ले ली है। लेकिन जब हमने खबर प्रकाशित की, खबर हमने दिखाई, तो इसके बाद बहुत सारा हंगामा मच गया। कई सारी एजेंसियों ने खबर को पुष्ट भी किया, लेकिन कई लोग पीछे हट गए। लेकिन Live Cities के बाद सूचना जो थी वो पुख्ता थी, संपुष्ट थी, इसलिए हम खबर पर बने रहे। और अब तिहाड़ जेल प्रशासन जो कुछ देर पहले तक कह रहा था कि अफवाह है, और जो लोग ये कह रहे थे कि दीनदयाल उपाध्याय हॉस्पिटल दिल्ली में उनका इलाज चल रहा है, हालत नाजुक बनी हुई है, और उनके भी Facebook से देखिए Shahabuddin की हालत नाजुक थी और Shahabuddin अस्पताल में थे, तो फिर वे Facebook पर पोस्ट कैसे करते कि हम अभी जिंदा हैं। तो खैर, जो भी उनका अकाउंट हैंडल करता होगा उसने कहा कि वे जिंदा हैं अभी, और Shahabuddin की ओर से लिखा गया। तो अब ये खबर कंफर्म कर दी गई है तिहाड़ जेल प्रशासन और हॉस्पिटल मैनेजमेंट की ओर से भी कि Shahabuddin नहीं रहे हैं, Shahabuddin का निधन हो गया है। आपको पता है कि इक्कीस अप्रैल को Shahabuddin को तिहाड़ जेल से दीनदयाल उपाध्याय हॉस्पिटल लाया गया था इलाज के लिए, वे कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे और जब जेल से अस्पताल के लिए चले थे तब ठीक ही थे, मतलब संक्रमण इतना नहीं फैला हुआ था। लेकिन अस्पताल में आने के बाद संक्रमण और ज़्यादा फैल गया, उन्हें आईसीयू में ले जाना पड़ा, वे वेंटिलेटर पर गए, स्थिति बिगड़ती चली गई। दिल्ली में उनकी देखरेख या यूं कहें कि मॉनिटरिंग आरजेडी के राज्यसभा सांसद हैं मनोज कुमार झा बाहर से कर रहे थे। यह कोशिश की जा रही थी कि उन्हें एम्स में भर्ती करा दिया जाए, लेकिन यह संभव नहीं हो पाया और यह कोशिश नाकाम हुई और आज Shahabuddin ने दम तोड़ दिया है। देखिए, Shahabuddin की मौत की खबर से Siwan में उनके समर्थक, उनके फॉलोअर देश भर में हैं, वे निराश हुए हैं, वे उदास हुए हैं। आरजेडी में भी शोक की लहर है। मृत्युंजय तिवारी जो आरजेडी के स्पोक्स पर्सन हैं, उन्होंने कुछ देर पहले कहा भी था, तो Siwan में उनके घर पर बड़ी संख्या में लोग जुटने लगे हैं। Shahabuddin की पत्नी हीना साहब की तबीयत भी खराब बताई जा रही है, वे भी कोरोना पॉजिटिव हैं। और अब Siwan में अब आगे कैसे कार्यक्रम होता है, क्या होता है, इसकी जानकारी भी आपको हम देंगे। आप बने रहिए Live Cities के साथ। तो दिल्ली से बड़ी खबर, और ये खबर है Shahabuddin की मौत की। Shahabuddin जो Siwan से चार दफे सांसद रहे, Shahabuddin जिनकी हनक, जिनकी ठसक Siwan में बोलती रही, और Shahabuddin ने कह दिया तो ये साहब का आदेश होता था, लेकिन उनका राजनीतिक अंत भी जिंदगी के अंत के पहले हुआ था। ये सारी कहानियां Live Cities आपको बताता बताएगा। आप देखते रहिएगा Live Cities को। यदि अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा, और यदि इस वीडियो को आप Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिएगा, Twitter पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।